हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल द नॉलेज पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इस सीरीज में हम राजस्थान की हिस्ट्री को कवर कर रही हैं, जिसमें हमारा जो एक टॉपिक है राजस्थान की सभ्यता वो पूरा हो चुका है। उसके बाद हमने राजवंश को स्टार्ट कर रखा है राजस्थान के, जिसमें हमारा chauhan vansh में chauhan vansh में हमने अजमेर के चौहान को कंप्लीट कर लिया है और उसके बाद हमने रणथंभौर के चौहान को कंप्लीट कर लिया है। आज हम जिस chauhan vansh के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है जालौर के चौहान। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जालौर के चौहान। तो इसके बारे में हम अच्छे से अध्ययन करेंगे। सेशन को स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि इसका लाभ सभी को मिल सके। इस ये जो क्लास है इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी क्लास पूरी होने के बाद। तो आप टे, हमारे टेलीग्राम चैनल द नॉलेज को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज के सेशन में जो हमारा टॉपिक है वो है जालौर के चौहान। जालौर के चौहान। तो सबसे पहले ये है कि इसका नाम जालौर क्यों पड़ा। जालौर नाम पड़ने के पीछे, इसके पीछे एक जो रीजन है वो ये है कि यह यह महर्षि जाबाली, यह महर्षि जाबाली, महर्षि जाबाली की तपोभूमि, महर्षि जाबाली की तपोभूमि होने के कारण, होने के कारण इसका नाम, इसका नाम जाबालीपुर पड़ा, जाबालीपुर पड़ा। ये जो जालोर है इसका नाम जाबालीपुर पड़ा पहले, क्योंकि ये महर्षि जाबाली की तपोभूमि थी, इसलिए इसका नाम जाबालीपुर पड़ा। और इसका उल्लेख, इसका उल्लेख जो मिलता है वो बिजोलिया शिलालेख, इसका उल्लेख कि इसका नाम जाबालीपुर था, महर्षि जाबाली की तपोभूमि होने के कारण इसका उल्लेख मिलता है बिजोलिया शिलालेख, बिजोलिया शिलालेख, बिजोलिया शिलालेख में इसका उल्लेख मिलता है। और ये जो बिजोलिया है वो कहाँ पे है? भीलवाड़ा में। उसके बाद, उसके बाद क्या है, पहले इसका नाम जाबालीपुर, क्योंकि ये महर्षि जाबाली की तपोभूमि थी। उसके बाद यहाँ पे जाल वृक्ष बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते थे। यहाँ जाल वृक्ष, जाल वृक्ष, यहाँ जाल वृक्ष की अधिकता होने के कारण बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पे जाल वृक्ष पाए जाते थे। तो जाल वृक्ष की अधिकता होने के कारण, होने के कारण बाद में इसका नाम, क्योंकि पहले तो जाबालीपुर था, बाद में इसका नाम इसका नाम जालोर पड़ा जालोर पड़ा। तो इसके पीछे का जो इतिहास है वो ये है, पहले ये महर्षि जाबाली की तपोभूमि थी, इसलिए इसको जाबालीपुर कहा जाता था। और यहाँ पे जाल वृक्ष बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते थे, इस वजह से इसका नाम जालोर पड़ा बाद में। यहाँ का जो जालोर दुर्ग है, जालोर दुर्ग जालोर दुर्ग जालोर दुर्ग की जो खास बातें हैं वो ये है कि इसके सबसे पहले देखते हैं इसके अन्य नाम, इसके अन्य नाम, इसके अन्य नाम जो हैं, इस दुर्ग को सुवर्णगिरी कहा जाता है, सुवर्णगिरी, इसी को कांचनगिरी कहा जाता है, कांचनगिरी, और इसे ही सोनगिरी कहा जाता है, सोनगिरी कहा जाता है। सुवर्णगिरी, कांचनगिरी, नंबर लगा लेते हैं, एक नंबर, ये दो नंबर और ये तीन नंबर। तो सुवर्णगिरी, कांचनगिरी और सोनगिरी, ये इसके नाम हैं। इसमें एक नोट कि जो स्वर्णगिरी है, स्वर्णगिरी वो जैसलमेर में है। स्वर्णगिरी कहाँ पर है? जैसलमेर में। जो जालोर दुर्ग है उसको सुवर्णगिरी कहते हैं और जो स्वर्णगिरी है वो जैसलमेर में। फिर देखते हैं कि जो जालोर दुर्ग या जालौर के चौहान हैं या फिर यहाँ पे रहने वाले जो शासक हैं उनको chauhaan vansh बोलते हैं जालौर के, या फिर उनको बोलते हैं सोनगरा। तो जालौर के जो शासक हैं, जालौर के शासक, जालौर के शासकों को क्या कहते हैं? सोनगरा चौहान, सोनगरा चौहान कहते हैं। जालौर के शासकों को सोनगरा चौहान कहते हैं। अब हम chauhaan vansh के बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। यहाँ पे जालौर के जो chauhaan vansh हैं उन शासकों के बारे में तो पहले हम देख लेते हैं हम किन किन के बारे में पढ़ेंगे। तो जालौर के के चौहान। इसमें जो पहले हैं वो हैं कीर्तिपाल, कीर्तिपाल चौहान। उनके बाद में है समर सिंह, और समर सिंह के बाद में है तीन नंबर पे जो है वो है उदय सिंह, उदय सिंह। चार नंबर पर चाचिक देव, चाचिक देव, चाचिक देव के बाद में है सामंत सिंह, सामंत सिंह। और सामंत सिंह के बाद में है कान्हड़ देव, कान्हड़ देव। इसमें जो कीर्तिपाल हैं वो है जालोर वंश के संस्थापक। कीर्तिपाल जो है वो संस्थापक हैं जालोर वंश के, सॉरी जालोर के चौहान वंश के। और इसमें कान्हड़ देव हैं वो सबसे प्रतापी, जालोर के चौहान शासकों में सबसे प्रतापी जो है वो कान्हड़ देव चौहान, सबसे प्रतापी। तो इनका हम एक एक करके विस्तार से इसमें जो इम्पोर्टेंट है उनके बारे में पढ़ेंगे। तो पहला जो इसमें इम्पोर्टेंट है वो है कीर्तिपाल चौहान, जो कि संस्थापक हैं। उसके बाद में जो दूसरे इम्पोर्टेंट है वो है Kanhad, very very important, Kanhad Dev Chauhan. तो इनके बारे में हमें अच्छे से पढ़ना है विस्तार से। तो चलिए ये स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला शासक है कीर्तिपाल चौहान, कीर्ति कीर्तिपाल चौहान। कीर्तिपाल चौहान के बारे में ये सबसे पहले इन्होंने जालोर में चौहान वंश की स्थापना की। जालोर में चौहान वंश की स्थापना, जालोर में चौहान वंश की स्थापना, जालोर में चौहान वंश की स्थापना ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में की, ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में की। तो जालोर में चौहान वंश के संस्थापक कौन है? कीर्तिपाल चौहान। और ये जो कीर्तिपाल चौहान है ये नाडोल के शासक अल्हण के पुत्र थे। ये नाडोल शासक, नाडोल के शासक जो हैं अल्हण, नाडोल शासक अल्हण के पुत्र थे।
इसके बाद इनके बारे में जो और विशेषताएं हैं इनकी, उसमें है कीर्तिपाल ने क्या किया, कीर्तिपाल ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। ये जो कीर्तिपाल है, कीर्तिपाल ये आक्रमण करता है मेवाड़ पर, आक्रमण करता है मेवाड़ पर। उस समय जो मेवाड़ के शासक थे वो थे सामंत सिंह। तो शासक कौन थे? सामंत सिंह। कीर्तिपाल मेवाड़ पर आक्रमण करता है, उस समय शासक सामंत सिंह है और यहाँ पर सामंत सिंह की हार होती है। उसके बाद जो सामंत सिंह के भाई हैं कुमार सिंह, वो करते हैं कीर्तिपाल पर आक्रमण। तो इनके भाई, इनके भाई जो हैं कुमार सिंह, वो आक्रमण करते हैं कीर्तिपाल पर, जिसमें कीर्तिपाल की हार होती है। इसमें कीर्तिपाल की हार हो जाती है और इसकी जीत होती है। मतलब सबसे पहले जो कीर्तिपाल है ये मेवाड़ के शासक, मेवाड़ के शासक उस समय कौन थे? सामंत सिंह, उन पर आक्रमण करते हैं, जिसमें सामंत सिंह की हार होती है। उसके बाद सामंत सिंह के भाई हैं कुमार सिंह, जो आक्रमण करते हैं कीर्तिपाल पे और जिसमें कुमार सिंह की जीत होती है और कीर्तिपाल की हार होती है। उसके बाद, उसके बाद कीर्तिपाल है वो जो जालोर में जाकर सोनगरा chauhaan vansh की स्थापना करता है। इसके बाद बाद में जालोर में सोनगरा चौहान, सोनगरा chauhaan vansh की नींव। तो कीर्तिपाल जो है वो मेवाड़ के शासक सामंत सिंह पे आक्रमण करता है, जिसमें सामंत सिंह की हार होती है। उसके बाद सामंत सिंह का भाई जो है कुमार सिंह, वो कीर्तिपाल पर आक्रमण करता है, जिसमें कीर्तिपाल की हार होती है। तो उसके बाद में क्या करता है कीर्तिपाल, जालोर में सोनगरा chauhaan vansh की नींव रखता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। कीर्तिपाल को उपाधि दी गई। कीर्तिपाल की जो एक उपाधि है, इनकी उपाधि है कीतु एक महान राजा, कीतु एक महान राजा। कीर्तिपाल को ये उपाधि दी गई कीतु एक महान राजा। और ये जो उपाधि देने वाले हैं वो है, उपाधि जिन्होंने दी वो है मुहणोत नैन्सी।
मुहणोत नैणसी, मुहणोत नैणसी ने ये उपाधि दी। कीर्तिपाल चौहान को कीतू एक महान राजा की उपाधि मुहणोत नैणसी ने दी। और मुहणोत नैणसी जो है इसको राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है। मुहणोत नैणसी को क्या कहा जाता है? राजस्थान का अबुल फजल, राजस्थान का अबुल फजल। और मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहने वाले जो हैं वो कौन है? मुंशी देवी प्रसाद। इन्हें राजस्थान का अबुल फजल किन्होंने कहा? मुंशी देवी प्रसाद ने, मुंशी देवी प्रसाद ने, मुंशी देवी प्रसाद। तो कीर्तिपाल चौहान की जो उपाधि है कीतू एक महान राजा, ये किसने दी? मुहणोत नैणसी ने दी। और मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है। और मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहा किसने? वो है मुंशी देवी प्रसाद। उसके बाद में हम नोट में वो लिखते हैं, एक नोट लिखते हैं कि मुहणोत नैणसी की रचनाएं कौन कौन सी हैं। मुहणोत नैणसी की रचनाओं के बारे में देखते हैं। मुहणोत नैणसी की रचना, मुहणोत नैणसी की रचना, तो इनकी रचना जो है एक है वो है नैणसी की ख्यात, नैणसी री ख्यात, नैणसी री ख्यात, नैणसी री ख्यात। और दूसरा जो है वो है मारवाड़ परगना री विगत, मारवाड़ परगना, मारवाड़ परगना री विगत। तो हमने क्या देखा कि कीर्तिपाल चौहान को उपाधि दी गई है कीतू एक महान राजा जो मुहणोत नैणसी ने दी। और मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल मुंशी देवी प्रसाद ने कहा। मुंशी देवी प्रसाद ने राजस्थान का अबुल फजल मुहणोत नैणसी को क्यों कहा? उन्होंने इसलिए मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहा क्योंकि जिस प्रकार अबुल फजल ने अपने समकालीन शासकों का वर्णन किया है, जो कि अकबर का अकबर का दर, विद्वान था, उसी प्रकार राजस्थान में मुहणोत नैणसी ने अपने समकालीन शासकों का वर्णन किया है, इसलिए इनको मुंशी देवी प्रसाद ने राजस्थान का अबुल फजल कहा है। और नैणसी की दो रचनाएं हैं, नैणसी री ख्यात और मारवाड़ परगना री विगत। उसके बाद में जो आता है, हम कीर्तिपाल चौहान के बारे में बात कर रहे थे, तो कीर्तिपाल चौहान के बारे में ये इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। और उनके बाद में कीर्तिपाल चौहान के बाद में समर सिंह उनका उत्तराधिकारी बनता है। फिर हम बात करते हैं तो समर सिंह जो है, कीर्तिपाल चौहान के बाद में समर सिंह बनता है। उनके बाद में हम जो इम्पोर्टेंट शासक हैं उनके बारे में, उनकी जो खास बातें हैं सिर्फ उनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो उसके बाद में हम पढ़ते हैं उदय सिंह।
दो नंबर पे हम पढ़ते हैं उदय सिंह। और उदय सिंह का जो शासनकाल है वो है 1205 से 1205 से बारह सौ सत्तावन ईस्वी, ये इनका शासनकाल है। और इनके बारे में जो एक सिर्फ इतना ही है कि इन्होंने इन्होंने दिल्ली सुल्तान इन्होंने दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश इल्तुतमिश इसको हम आगे देखते हैं, यहाँ पे लिखा नहीं जा रहा है। दिल्ली सुल्तान इल्तुतमिश इल्तुतमिश के साथ युद्ध किया, के साथ युद्ध किया। इनके बारे में सिर्फ यही एक इम्पोर्टेंट फैक्ट कि इन्होंने दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश के साथ युद्ध किया। उनके बारे में जो बातें हैं उसके बाद में हम इससे आगे बढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं चाचिक देव के बारे में। वो उनके बारे में भी जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम के लिए सिर्फ वही पढ़ेंगे हम। तो तीन नंबर पे तीन नंबर पे उसके बाद में आते हैं चाचिक देव चाचिक देव। और चाचिक देव का शासनकाल जो है वो है बारह सौ सत्तावन से बारह सौ बयासी, बारह सौ सत्तावन से बयासी ईस्वी, ये इनका शासनकाल है चाचिक देव का। और इनके बारे में जो इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं वो ये है कि इन्होंने एक उपाधि धारण की, जो इनकी उपाधि है उपाधि धारण की थी महाराजा धीराज की, महाराजा महाराजा धीराज महाराजा धीराज की उपाधि धारण की इन्होंने। उसके अलावा इनके समय में जो इनके समकालीन शासक थे दिल्ली में वो थे नासिरुद्दीन महमूद और बलबन। तो समकालीन शासक समकालीन शासक जो हैं, समकालीन शासक वो थे बलबन बलबन व कौन थे? नासिरुद्दीन, बलबन व नासिरुद्दीन, नासिरुद्दीन महमूद। ये इनके समय में इनके जो समकालीन शासक थे वो थे। इनके समय में ये दिल्ली के शासक थे बलबन और नासिरुद्दीन महमूद। लेकिन इनके समय की जो एक खास बात ये है कि किसी ने भी, दिल्ली के किसी भी सुल्तान ने इन पर आक्रमण करने का साहस नहीं किया। तो ये इनके बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि दिल्ली के दिल्ली के किसी भी सुल्तान ने, दिल्ली के किसी भी सुल्तान ने, दिल्ली के किसी भी सुल्तान ने इन पर आक्रमण करने का, इन पर आक्रमण करने का, दिल्ली के किसी भी सुल्तान ने इन पर आक्रमण करने का, आक्रमण करने का साहस नहीं किया, साहस नहीं किया। और ये जो है ये पूछा गया है एक एग्जाम में, वो एग्जाम है, ये एग्जाम में पूछा गया था आरपीएससी संरक्षण अधिकारी, आरपीएससी संरक्षण अधिकारी, आरपीएससी संरक्षण अधिकारी की जो एग्जाम हुई थी 2019 में, उसमें ये सवाल पूछा गया कि जालौर के कौन से शासक हैं जिन्होंने, जिनको दिल्ली सल्तनत के साथ आक्रमण, दिल्ली सल्तनत के साथ युद्ध करने का मौका नहीं मिला या फिर जिन, जिन्होंने दिल्ली सल्तनत के साथ युद्ध नहीं किया। तो ये था, उसमें जो ऑप्शन थे वो थे उदय सिंह, चाचिक देव, कान्हड़ देव और वीरम देव। तो इसमें जो आंसर हो, होगा वो था चाचिक देव। तो इनके बारे में ये इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में आया हुआ है। उसके बाद हमारे जो नेक्स्ट शासक हैं ये हमारे तीन नंबर के थे। तो चार नंबर के जो शासक हैं वो आते हैं सामंत सिंह। चार नंबर पे सामंत सिंह, सामंत सिंह। और इनका जो शासनकाल है वो बारह सौ बयासी से तेरह सौ पाँच ईस्वी इनका शासनकाल है। और इनके समय में कुछ महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं है। जलालुद्दीन आए थे उस समय, जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली के शासक। तो इनके बारे में सिर्फ ये इतना सा लिख लेते हैं, दिल्ली शासक, दिल्ली शासक जो थे वो थे जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी जो थे उस समय दिल्ली के शासक थे। तो उसके बाद में जो है नेक्स्ट शासक, नेक्स्ट और जो अंतिम बोल सकते हैं पाँच नंबर पे, वो है कान्हड़ देव, कान्हड़ देव जिनका शासनकाल जो है वो है तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह ईस्वी, तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह ईस्वी ये है। और ये अंतिम और सबसे प्रतापी जो जालौर के चौहान शासकों में सबसे प्रतापी शासक जो है वह कान्हड़ देव चौहान। तो इनके बारे में सबसे पहले तो ये आ जाता है कि जालौर के chauhaan vansh में, जालौर के चौहानों में, जालौर के चौहानों में सबसे प्रतापी शासक, सबसे प्रतापी, जालौर के चौहानों में सबसे प्रतापी राजा जो है वह कान्हड़ देव चौहान है। ये सामंत सिंह के पुत्र हैं, सामंत सिंह के पुत्र कान्हड़ देव जो है वो सामंत सिंह के पुत्र हैं। और सामंत सिंह ने बारह सौ छियानवे में इनको बागडोर सौंप दी थी, बारह सौ छियानवे में बागडोर सौंप दी, बागडोर सौंप दी थी। इसके बाद, इसके बाद हम थोड़ा सा दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि कान्हड़ देव के समय में जो दिल्ली सल्तनत के जो शासक थे वो थे अलाउद्दीन खिलजी। उन्होंने यहाँ पे आक्रमण किया और इनके बीच जो युद्ध हुए हैं वो इम्पोर्टेंट युद्ध हैं। तो एक बार हम दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ लेते हैं। दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ने से पहले एक, एक इम्पोर्टेंट जो है वो ये है कि बारह सौ छियानवे में, बारह सौ छियानवे में कान्हड़ देव को बागडोर सौंप दी थी सामंत सिंह ने। और बारह सौ छियानवे ईस्वी में ही, बारह सौ छियानवे ईस्वी में दिल्ली का शासक जो था वो था अलाउद्दीन खिलजी। बारह सौ छियानवे ईस्वी में दिल्ली का शासक, दिल्ली का शासक अलाउद्दीन खिलजी था। अलाउद्दीन, दिल्ली का शासक अलाउद्दीन खिलजी था। दिल्ली का शासक अलाउद्दीन खिलजी था, जिसने क्या किया, जिसने नकद वेतन देना, जिसने नकद, नकद वेतन देना, नकद वेतन देना, सैनिकों का हुलिया लिखना, सैनिकों, सैनिकों का हुलिया लिखना, सैनिकों का हुलिया लिखना, सैनिकों का हुलिया लिखना और घोड़ों को दागना, घोड़ों को दागना प्रारंभ किया था, प्रारंभ किया था।
ऐसा करने वाला, ऐसा करने वाला वह पहला शासक था, वह फर्स्ट शासक था। मतलब एक जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है दिल्ली सल्तनत के अलाउद्दीन खिलजी के बारे में वो ये है कि जिस समय कान्हड़ देव चौहान को सामंत सिंह ने बारह सौ छियानवे ईस्वी में बागडोर सौंपी थी जालोर की, उस समय बारह सौ छियानवे में दिल्ली का जो शासक था वो अलाउद्दीन खिलजी था। उसने नगद वेतन देना, सैनिकों का हुलिया लिखना, घोड़ों को दागना प्रारंभ किया था और ऐसा करने वाला वह पहला शासक था। उसके बाद हम थोड़ा सा दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ते हैं नोट में। नोट में दिल्ली सल्तनत, जिससे एक आइडिया हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत जो कि 1206 से 1526, 1206 से 1526 है दिल्ली सल्तनत। उसके बारे में देखते हैं कि कौन-कौन उस समय शासक थे। तो पहले दिल्ली सल्तनत पे जो शासक वर्ग था वो था गुलाम वंश। गुलाम वंश जो रहा 1206 से लेकर 1290 तक, 1206 से 1290 तक। और जो शासक थे वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक। शासक कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक। उसके बाद में दो नंबर पे आता है खिलजी वंश। खिलजी वंश, खिलजी वंश का जो शासन रहा वो रहा 1290 से लेकर 1320 ईस्वी तक खिलजी वंश का शासन रहा। खिलजी वंश जो है वो 1290 से 1320 ईस्वी में। इस समय यहाँ पे जो शासक थे वो थे 1290 से 1320 है। तो पहले जो शासक थे वो थे जलालुद्दीन खिलजी। शासक जो थे जलालुद्दीन, जलालुद्दीन खिलजी। इनका जो शासनकाल है वो है 1290 से छियानवे। उसके बाद इनकी हत्या, इनकी हत्या कर दी जाती है। इनकी हत्या करने वाला जो है वो है अलाउद्दीन खिलजी, जो इनका भतीजा या दामाद है, जो इनका भतीजा भी था और इनका दामाद भी था। भतीजा या दामाद इनकी हत्या कर देता है वो है अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी। और जिसका शासनकाल जो था वो था बारह सौ छियानवे से बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक इनका शासनकाल था। तो ये दिल, दिल्ली सल्तनत के बारे में थोड़ा सा हमने जान लिया कि किस समय कौन सा शासक वर्ग यहाँ पे शासन करता था। उसके बाद देखते हैं, हम पढ़ रहे थे कान्हड़ देव चौहान के बारे में। तो अब यहाँ से स्टार्ट होता है। हमें, हमें ये पता चल चुका है कि कान्हड़ देव के समय में दिल्ली का शासक जो था वो अलाउद्दीन खिलजी। तो क्या होता है, बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। बारह सौ निन्यानवे ईस्वी जब आती है तो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति, यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी सेनापति जो है, सेनापति वो है उलुग खां और नुसरत खां। उलुग खां, उलुग खान और दूसरे जो हैं वो है नुसरत खान, नुसरत खान, उलुग खां और नुसरत खां। इनको अलाउद्दीन सेना, अलाउद्दीन जो है खिलजी, वो इनको भेजता है कहाँ पे? गुजरात पर आक्रमण करने के लिए भेजता है। गुजरात पर आक्रमण करने के लिए इनको भेजता है, गुजरात आक्रमण, गुजरात पर आक्रमण करने के लिए भेजता है। फिर क्या होता है, जब ये गुजरात पर आक्रमण करने के लिए जाते हैं उस समय गुजरात का शासक कौन होता है? उस समय गुजरात, गुजरात में जो शासक होता है वो होता है कर्ण वघेला। कर्ण वघेला गुजरात का शासक उस समय कर्ण वघेला होता है। और मेवाड़ का शासक, मेवाड़ का शासक जो होता है वो होता है समर सिंह, समर सिंह। तो अलाउद्दीन खिलजी जो है वो अपने सेनापति उलुग खां और नुसरत खां को गुजरात पर आक्रमण करने के लिए जब भेजता है तो वो मेवाड़ के रास्ते से होकर जाते हैं। उस समय गुजरात के शासक कर्ण वघेला हैं और मेवाड़ के शासक जो हैं वो हैं समर सिंह और गुजरात के कर्ण वघेला। तो जब सेना मेवाड़ से गुजरती है, ये मेवाड़ है और ये गुजरात है, यहाँ से होकर गुजरती है अलाउद्दीन खिलजी की सेना। खिलजी सेना जो है वो मेवाड़ से होकर गुजरती है। तो उस, इसकी जानकारी किसको मिलती है? इसके समर सिंह के जो मंत्री हैं, मंत्री निम्बा, निम्बा है समर सिंह के मंत्री। तो इनको इसकी जानकारी मिलती है। तो ये क्या करते हैं, ये समर सिंह को देते हैं इसकी सूचना और समर सिंह के द्वारा, समर सिंह की सेना के द्वारा क्या किया जाता है, अलाउद्दीन की खिल, अलाउद्दीन खिलजी की सेना से टैक्स लिया जाता है। तो समर सिंह की जो सेना है वो अलाउद्दीन खिलजी की सेना से क्या लेती है, टैक्स लेती है, टैक्स लेती है। मतलब कि अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति उलुग खां और नुसरत खां, ये उलुग खां हैं, उलुग खां और नुसरत खां जाते हैं गुजरात पर आक्रमण करने के लिए, आक्रमण करने के लिए जाते हैं और मेवाड़ से होकर जाते हैं, मेवाड़ रास्ते से होकर, मेवाड़ होकर, मेवाड़ होकर गुजरात पर आक्रमण करने के लिए जाते हैं। और उस समय गुजरात के जो शासक हैं वो हैं कर्ण वघेला और जो मेवाड़ है वहाँ के शासक समर सिंह हैं। तो जब अलाउद्दीन खिलजी की सेना मेवाड़ के रास्ते से होकर गुजर रही होती है तो इसकी सूचना समर सिंह के मंत्री निम्बा को मिलती है, जो कि समर सिंह को बताता है। तो फिर समर सिंह की सेना के द्वारा अलाउद्दीन खिलजी की सेना से टैक्स वसूला जाता है।
उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी की जो सेना है वो गुजरात पर आक्रमण करती है और गुजरात पर जब वो आक्रमण करती है उसके बाद ये सेना यहाँ पे आक्रमण करेगी। आक्रमण करेगी तो इसमें कर्ण वघेला की हार होती है, इसकी हो जाती है हार। यहाँ से ये क्या लेके जाते हैं, ये सोमनाथ मंदिर को लूटते हैं और मंदिर से मूर्ति चुरा लेते हैं। सोमनाथ मंदिर को लूटते हैं, सोमनाथ सोमनाथ मंदिर को लूटते हैं, लूटा और मूर्ति की चोरी कर लेते हैं, मूर्ति यहाँ से चुरा लेते हैं, मूर्ति चोरी कर लेते हैं। जब ये गुजरात को लूटकर, मतलब गुजरात पे आक्रमण करते हैं, वहाँ से कर्ण वघेला की हार होती है, वहाँ से ये वापस जाते हैं, दिल्ली वापस जाते हैं, तो ये जाते समय जालोर रास्ते से जाते हैं। अलाउद्दीन खिलजी की सेना, अलाउद्दीन खिलजी की सेना जालोर रास्ते से, जालोर रास्ते से वापस जाती है, जालोर रास्ते से वापस जाती है। तो उस समय जालोर के शासक कौन होते हैं? कान्हड़ देव। जिस समय ये सेना जाती है तो यहाँ पर जो शासक होते हैं वो होते हैं कान्हड़ देव। तो शासक कौन है? कान्हड़ देव। कान्हड़ देव यहाँ पे उस समय शासक होते हैं और कान्हड़ देव जो है वो सेना पर आक्रमण करते हैं और मूर्ति छीन लेते हैं। तो ये इनकी सेना इस पर आक्रमण करती है, आक्रमण करके मूर्ति छीन लेते हैं, मूर्ति छीन लेते हैं, मूर्ति छीन लेते हैं। मतलब अलाउद्दीन खिलजी की सेना जो पहले आती है वो मेवाड़ रास्ते से होकर आती है, जब वो वापस जाती है तो वो जालोर रास्ते से होकर जाती है। उस समय जालोर के शासक कान्हड़ देव हैं, तो वो सेना पर आक्रमण करते हैं और मूर्ति ले लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये होता है कि 1305 ईस्वी में, 1305 ईस्वी में, 1305 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी जो कि दिल्ली के शासक हैं, अलाउद्दीन खिलजी 1305 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी, इनका सेनापति जो है, सेनापति कौन है? सेनापति है एन उल, एन उल मुल्क मुल्तानी, एन उल मुल्क मुल्तानी, एन उल मुल्क मुल्तानी, ये इनके सेनापति हैं। इनको यह जालोर, ये जालोर पर आक्रमण करने के लिए जाते हैं। कहाँ पे जाते हैं? जालोर पर आक्रमण करने के लिए, जालोर पर आक्रमण करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी इनको भेजता है। तब कान्हड़ देव और मुल्तानी के बीच में संधि हो जाती है। फिर क्या होता है, कान्हड़ देव और मुल्तानी के बीच में संधि हो जाती है। एन उल मुल्क मुल्तानी और जो कान्हड़ देव है, कान्हड़ देव, इनके बीच में क्या हो जाती है? इनके बीच में हो जाती है संधि, इनके बीच में संधि हो जाती है। और कान्हड़ देव क्या करता है? अपने पुत्र वीरमदेव को, कान्हड़ देव अपने पुत्र वीरमदेव को दिल्ली दरबार में भेजता है। कान्हड़ देव, कान्हड़ देव अपने पुत्र, कान्हड़ देव का जो पुत्र है वीरमदेव, अपने पुत्र वीरमदेव को, वीरम, वीरम देव को दिल्ली भेज देता है, भेज देता है, दिल्ली भेज देता है। अलाउद्दीन खिलजी जो है उसकी पुत्री फिरोजा, फिरोजा और वीरमदेव का विवाह करने के लिए वो अलाउद्दीन खिलजी है वीरमदेव से अपनी पुत्री फिरोजा का विवाह करने के लिए प्रस्ताव भेजता है, जिसको कान्हड़ देव अस्वीकार करता है। मतलब अलाउद्दीन खिलजी अपनी पुत्री, अलाउद्दीन खिलजी अपनी पुत्री फिरोजा, फिरोजा के विवाह का प्रस्ताव, फिरोजा के विवाह का प्रस्ताव, विवाह का प्रस्ताव कान्हड़ देव को भेजता है पुत्र वीरमदेव के लिए, पुत्र वीरमदेव के लिए, वीरमदेव के लिए, जिसे कान्हड़ देव, जिसे कान्हड़ देव, जिसे कान्हड़ देव अस्वीकार कर देता है, अस्वीकार कर देता है, अस्वीकार कर देता है। कान्हड़ देव जब उसको अस्वीकार कर देता है, दूसरा कान्हड़ देव जब उसकी अलाउद्दीन खिलजी की सेना वहाँ से जालोर से गुजर रही होती है तब मूर्ति छीन लेता है। तो, तो क्या करता है अलाउद्दीन खिलजी उस पर आक्रमण करता है जालौर दुर्ग पर। तो इसमें यह आता है कि जालौर दुर्ग पर आक्रमण करने के कारण वो लिखते हैं जालौर दुर्ग पर, जालौर दुर्ग पर आक्रमण के कारण, जालौर दुर्ग पर आक्रमण के कारण, जालौर दुर्ग पर आक्रमण करने के कारण। तो जो कारण है वो क्या क्या है? पहला कारण जो है वो है गुजरात विजय के पश्चात जो अलाउद्दीन खिलजी की सेना लौट रही होती है उस पर आक्रमण। तो गुजरात विजय के पश्चात, गुजरात विजय के पश्चात, गुजरात विजय के पश्चात गुजरात विजय के पश्चात वापस लौट रही सेना, वापस लौट रही सेना पर आक्रमण, सेना पर आक्रमण कौन करता है? कान्हड़ देव। दूसरा जो इसका कारण है वो ये है फिरोजा का विवाह प्रस्ताव अस्वीकार कर देना। फिरोजा का फिरोजा का विवाह प्रस्ताव, फिरोजा का विवाह प्रस्ताव अस्वीकार कर देना, फिरोजा का विवाह प्रस्ताव अस्वीकार कर देना, अस्वीकार कर देना। इसके अलावा जो इसके रीजन है, एक तो ये हो जाता है कि जब गुजरात विजय के पश्चात वापस लौट रही होती है सेना तो सेना पर आक्रमण करता है। दूसरा फिरोजा का विवाह प्रस्ताव अस्वीकार कर देता है। इसके अलावा कि जालोर और जो सिवाना दुर्ग हैं उनका सामरिक महत्व होता है और अलाउद्दीन की साम्राज्यवादी नीति होती है। दूसरा खिलजी जो है वो हिंदू शासकों को खुली चुनौती देता है। इसका हम एक और कारण लिख लेते हैं, तीसरा वो ये है कि जालोर और जालोर व सिवाना दुर्ग, जालोर व सिवाना सिवाना दुर्ग का सामरिक महत्व है, सामरिक महत्व है, जालोर दुर्ग व सिवाना दुर्ग का सामरिक महत्व है। तो ये इसके कारण थे कि आक्रमण करता है अलाउद्दीन खिलजी। तो सबसे पहले जो आक्रमण होता है 1308 ईस्वी में होता है, 1308 ईस्वी में सिवाना दुर्ग पर। तो सबसे पहला 1308 ईस्वी, 1308 ईस्वी में सिवाना दुर्ग पर। सिवाना दुर्ग जो है वो बाड़मेर में है और इस पर कान्हड़ देव का अधिकार होता है। तो सिवाना दुर्ग, सिवाना दुर्ग और ये कहाँ पे है? बाड़मेर में है, बाड़मेर में इस पर कान्हड़ देव का अधिकार होता है। इसके जो सिवाना दुर्ग है इसके बारे में हम देखते हैं तो इस ये हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित है, हल्देश्वर की पहाड़ी पर, हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित, हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित है, पर स्थित। उसके अलावा इसके बारे में क्या है कि इसके उपनाम, इसके जो सिवाना दुर्ग है इसके उपनाम देखते हैं तो उपनाम, इसका जो उपनाम है वो है जालोर दुर्ग की कुंजी, जालोर दुर्ग की कुंजी, जालोर दुर्ग की कुंजी। उसके अलावा इसका जो दूसरा नाम है वो है मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली, मारवाड़ के, मारवाड़ के राजाओं की, मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली, मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली। मारवाड़ के जो राजा राजा हैं उन्होंने यहाँ पे शरण ली थी, तो इसलिए मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कहा जाता है। और जिन्होंने यहाँ पे शरण ली थी वो हैं मालदेव और चंद्रसेन। मालदेव और चंद्रसेन, मालदेव और चंद्रसेन, इन्होंने यहाँ पे शरण ली थी सिवाना दुर्ग पे। और उस समय जिस समय आक्रमण होता है सिवाना दुर्ग पर, उस समय यहाँ के प्रशासक कौन थे? शीतल देव। उस समय यहाँ के शासक शासक जो थे शीतल देव, शीतल देव ये जो है वो कान्हड़ देव के भतीजे, कान्हड़ देव के, कान्हड़ देव के भतीजे हैं शीतल देव। और इन शीतल देव का जो पुत्र है, इनका पुत्र जो है वो है सोम, इनका पुत्र है सोम। तो शीतल देव का जो सेनापति है, सिवाना के शासक कौन है? शीतल देव। और इनका सेनापति सेनापति था भावले पंवार। तो यहाँ पे लिखते हैं शीतल देव, शीतल देव का सेनापति, शीतल देव का सेनापति कौन है? इनका सेनापति जो है वो भावले पंवार, भावले पंवार, भावले पंवार इनका सेनापति है, भावले पंवार इनका सेनापति है। और उस समय जब अलाउद्दीन खिलजी अपने सेनापति को यहाँ पे आक्रमण करने के लिए भेजता है सिवाना दुर्ग पर, तो अलाउद्दीन खिलजी का जो सेनापति है वो कौन है? कमालुद्दीन गुर्ग। यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति कौन है? सेनापति वो है कमालुद्दीन गुर्ग, कमालुद्दीन, कमालुद्दीन गुर्ग, कमालुद्दीन गुर्ग जो है वो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति हैं। मतलब शीतल देव के सेनापति हैं भावले पवार और कमालुद्दीन गुर्ग हैं वो अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति। यहाँ पे क्या किया जाता है, जो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति है कमालुद्दीन गुर्ग, उनके द्वारा भावले पवार को लालच दिया जाता है। और भावले पवार क्या करता है, दुर्ग के गुप्त मार्ग बता देता है और पेयजल जो है उसके अंदर गोरख मिला देता है। फिर क्या होता है, कमालुद्दीन गुर्ग जो है वो सिवाना दुर्ग पर आक्रमण करता है और उसमें जब आक्रमण करता है तो शीतल देव जो कि सिवाना दुर्ग के शासक हैं और उनके पुत्र वीरगति को प्राप्त होते हैं और इस युद्ध में अलाउद्दीन खिलजी की जीत होती है। मतलब सेनापति कमालुद्दीन, कमालुद्दीन गुर्ग ये क्या करता है, आक्रमण करता है, यहाँ पे कौन है? शीतल देव और पुत्र कौन है? सोम। ये आक्रमण करता है, ये जो है अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति, ये इस पर आक्रमण करता है। तो ये क्या होते हैं? दोनों वीर गति को प्राप्त होते हैं, वीर गति को प्राप्त होते हैं और ये कमालुद्दीन गुर्ग इसकी जीत होती है। इसकी जीत होने के बाद ये सिवाना दुर्ग को जीत लेता है, तो ये सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर खैराबाद रख देता है। अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी जो है वो सिवाना का नाम बदलकर, सिवाना इसका नाम बदलकर क्या रखता है? खैराबाद, खैराबाद रखता है बदलकर, सिवाना का नाम बदलकर, नाम बदलकर इसका नाम क्या रखता है? खैराबाद रखता है। मतलब सिवाना दुर्ग पे जब आक्रमण होता है तेरह सौ आठ ईस्वी में, उस समय सिवाना के शासक कौन है? शीतलदेव, जो कि कान्हड़ देव के भतीजे हैं और उनके पुत्र शीतलदेव के पुत्र सोम हैं। इन पर आक्रमण करता है और अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति जो है वह कमालुद्दीन गुर्ग। तो शीतलदेव और सोमदेव, सॉरी शीतलदेव और सोम जो है वो वीरगति को प्राप्त होते हैं और सिवाना दुर्ग को कौन जीत लेता है? अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति कमालुद्दीन गुर्ग जीत लेता है। तो जब ये इस पर जीत हो जाती है तो अलाउद्दीन खिलजी जो है वो सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर खैराबाद रख देता है, खैराबाद रख देता है। उसके बाद में तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में जालौर पर आक्रमण जब होता है, वो कब होता है? जालौर पर आक्रमण, जालौर पर आक्रमण, जालौर पर आक्रमण जो होता है वो होता है तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में। तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में जालौर पर आक्रमण होता है। तो उस समय के जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स क्या हैं वो क्या है? जब जालौर पर आक्रमण होता है तब कान्हड़ देव के सेनापति कौन होते हैं? दहिया बीका। कान्हड़ देव के सेनापति, इस समय कान्हड़ देव के सेनापति कौन है? कान्हड़ देव के सेनापति, सेनापति दहिया बीका, दहिया बीका है, दहिया बीका है। और इनको कान्हड़ देव के सेनापति को लालच दिया जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। इनको लालच अलाउद्दीन खिलजी द्वारा इनको लालच दिया जाता है। तो ये जो भी गुप्त मार्ग है बता देता है कि कहाँ से दुर्ग में घुसने का मार्ग है, वो बता देते हैं। तो युद्ध होता है अलाउद्दीन खिलजी और कान्हड़ देव के बीच में। तो जब युद्ध होता है, इस युद्ध में कान्हड़ देव वीरगति को प्राप्त होते हैं। ये जो कान्हड़ देव हैं उन पर अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है।
तो ये वीरगति को प्राप्त होते हैं, वीरगति को कान्हड़ देव वीरगति को प्राप्त होते हैं। और इनका पुत्र जो है वीरमदेव, वो आशापुरा, वीरमदेव, वीरमदेव है वो आशापुरा माता के सामने, आशापुरा माता के सामने, आशापुरा माता के सामने कटार घोंपकर, माता के सामने कटार घोंपकर, कटार घोंपकर आत्महत्या कर लेता है, आत्महत्या कर लेता है। कान्हड़ देव चौहान जो हैं वो तो वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं और वीरमदेव है वो आशापुरा माता के सामने कटार घोंप कर आत्महत्या कर लेता है। और अलाउद्दीन खिलजी जो है उस, उसकी विजय होती है तो अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, अलाउद्दीन खिलजी जालोर, अलाउद्दीन खिलजी जालोर का नाम बदलकर, इसका नाम बदलकर क्या रख देता है, नाम बदलकर जलालाबाद रखता है, जलालाबाद इसका नाम रख देता है। और ये सवाल जो है वो फर्स्ट ग्रेड 2022 में पूछा गया है, फर्स्ट ग्रेड 2022 में ये सवाल पूछा गया है। इसके अलावा जो ये सवाल भी पूछा गया है कि जालोर पर, जालोर पर आक्रमण के समय, जालोर पर जब अलाउद्दीन आक्रमण करता है उस समय जालोर के शासक कौन थे, तो वो थे कान्हड़ देव। तो उनके बारे में, और ये सवाल जे ए सी 2012 में पूछा गया, जे ए सी 2012 एग्जाम में ये सवाल पूछा गया था कि जब अलाउद्दीन खिलजी जालोर पर आक्रमण करता है उस समय वहाँ के शासक कौन थे, तो कान्हड़ देव थे। और ये था कान्हड़ देव के बारे में, जिसमें हमने 1308 में सिवाना का दुर्ग पर जब आक्रमण होता है उसको पढ़ लिया है, जहाँ पे सिवाना दुर्ग का नाम बदलकर अलाउद्दीन खिलजी खैराबाद रख देता है। और 1311 में जब आक्रमण होता है तब जालोर के शासक कान्हड़ देव होते हैं और जालोर का नाम बदलकर जलालाबाद रख देता है, जो कि फर्स्ट ग्रेड 2022 में सवाल पूछा गया। तो इनके जो स्रोत हैं कान्हड़ देव के और अलाउद्दीन खिलजी, इनके संघर्ष के बारे में जिनसे पता चलता है वो स्रोत हैं, उनके बारे में लिखते हैं। कुछ रचनाएं हैं, स्रोत, यहाँ पे लेखक और यहाँ पे उनकी रचना। तो जो पहली, पहले लेखक हैं वो हैं पद्मनाभ, पद्मनाभ, इनकी रचना है कान्हड़ देव प्रबंध, कान्हड़ देव, इनकी रचना क्या है? कान्हड़ देव प्रबंध, कान्हड़ देव प्रबंध इसकी रचना है। और ये सवाल इसके अंदर कान्हड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच संघर्ष की जानकारी मिलती है। और ये सवाल पूछा गया है R S M S S B, R S M S S B L D C, L D C B exam दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह में ये सवाल पूछा गया है। इसमें कान्हड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के बीच संघर्ष के बारे में जानकारी मिलती है। उसके अलावा जो दूसरा है वो है अमीर खुसरो, अमीर खुसरो, अमीर खुसरो। और अमीर खुसरो की जो रचना है वो है खजाइन उल फतूह, खजाइन उल फतूह, खजाइन उल फतूह। तीसरा जो है वो तीसरे लेखक हैं वो है फरिश्ता, और इनकी जो रचना है, इनकी रचना है वो है तारीख ए फरिश्ता, तारीख ए फरिश्ता, तारीख ए फरिश्ता। पहली जो है वो पद्मनाभ की कान्हड़ देव प्रबंध, और दूसरी जो है फरिश्ता, सॉरी अमीर खुसरो की खजाइन उल फतूह है, तीसरी फरिश्ता की तारीख ए फरिश्ता। तो ये है। इसके अलावा एक और जो है वो है पद्मनाभ की है, वो भी पद्मनाभ, पद्मनाभ की कृति है वो है वीरमदेव सोनगरा री बात, वीरमदेव, वीरम देव सोनगरा री बात, सोनगरा, वीरमदेव सोनगरा री बात, ये रचना है पद्मनाभ की। तो आज हमने जो पढ़ा है वो है जालौर के चौहान, और ये हमारा कंप्लीट होता है। तो आइए इसको एक बार फिर से समराइज कर लेते हैं। जालौर के चौहान, यहाँ इसका नाम जालौर क्यों पड़ा? क्योंकि यह पहले महर्षि जाबाली की तपोभूमि थी, इसलिए इसका नाम जाबालीपुर पड़ा। और उसके बाद ये इसका जो उल्लेख है वो बिजोलिया शिलालेख में मिलता है, और यहाँ पे जाल वृक्ष अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए इसका नाम बाद में जालौर पड़ता है। उसके बाद में जालौर दुर्ग, तो जालौर दुर्ग के अगर अन्य नाम देखा जाए तो सुवर्णगिरी, कांचनगिरी, सोनगिरी, और जालौर दुर्ग को सुवर्णगिरी कहा जाता है, और जो स्वर्णगिरी है वो है जैसलमेर में। जालौर के शासक जो हैं उनको सोनगरा चौहान शासक कहा जाता है। जालौर के चौहान जो हैं उसके अंदर जिन शासकों के बारे में हमने आज पढ़ा है वो है कीर्तिपाल चौहान, जो कि जालौर के चौहान वंश के संस्थापक हैं। दूसरे समर सिंह, उनके बाद उदय सिंह, चाचिक देव, सामंत सिंह और कान्हड़ देव। कान्हड़ देव जो है वो जालौर के चौहान शासकों में सबसे प्रतापी शासक हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं कीर्तिपाल चौहान। इन्होंने ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में, ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में चौहान वंश की स्थापना की। ये नाडोल के शासक अल्हण के पुत्र हैं और कीर्तिपाल जो हैं वो मेवाड़ के शासक सामंत सिंह पर आक्रमण करते हैं, जिसमें सामंत सिंह की हार होती है। फिर सामंत सिंह के भाई कुमार सिंह हैं, वो कीर्तिपाल पर आक्रमण करते हैं, जिसमें कीर्तिपाल की हार होती है। तो कीर्तिपाल जालोर में जाकर सोनगरा chauhaan vansh की नींव रखता है। उसके बाद में क्या होता है, कीर्तिपाल चौहान को एक उपाधि दी गई है कि तू एक महान राजा। जो उपाधि दी है वो किसने दी है? मुहणोत नैन्सी ने, जिनको राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है। और मुहणोत नैन्सी को राजस्थान का अबुल फजल कहने वाले कौन है? मुंशी देवी प्रसाद। मुहणोत नैन्सी की दो रचनाएं हैं, नैन्सी री ख्यात और मारवाड़ परगना री विगत। उसके बाद में जो दूसरे शासक आते हैं वो आते हैं उदय सिंह, जिनका शासनकाल 1205 से बारह सौ सत्तावन है, 1205 से बारह सौ सत्तावन है। और इनके समय में जो दिल्ली के शासक हैं वो इल्तुतमिश हैं, उनके साथ इनका युद्ध होता है। उसके बाद में आते हैं चाचिक देव, जिनका शासनकाल बारह सौ सत्तावन ईस्वी से बयासी ईस्वी है। इन्होंने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। इनके समय में बलबन और नासिरुद्दीन महमूद जो है वो इनके समय में समकालीन शासक हैं, लेकिन कि-, किसी ने भी इन पर आक्रमण करने का साहस नहीं किया। ये सवाल है वो एक एग्जाम में पूछा गया है कि ऐसा कौन सा शासक है जालोर का जिसने दिल्ली शासकों या फिर दिल्ली सल्तनत के साथ में जिसका युद्ध नहीं हुआ, तो वो है चाचिक देव। और उसके बाद में आते हैं सामंत सिंह, जिनका शासनकाल बारह सौ बयासी से तेरह सौ पाँच है, जिन, जिनके समय में दिल्ली के शासक हैं जलालुद्दीन खिलजी। उसके बाद आते हैं कान्हड़ देव। कान्हड़ देव का शासनकाल तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह है। और यही ये सवाल जे ए सी दो हज़ार बारह में पूछा गया कि जालोर पर जब अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है उस समय जालोर के शासक कौन थे, तो कान्हड़ देव चौहान थे। ये जालोर के चौहानों में सबसे प्रतापी हैं, सामंत सिंह के पुत्र हैं। सामंत सिंह ने इनको बारह सौ छियानवे में ही बागडोर सौंप दी थी। बारह सौ छियानवे में दिल्ली के शासक कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी थे, जिन्होंने नगद वेतन देना, घोड़ों को दागना, सैनिकों का हुलिया लिखना ये प्रारंभ किया और ऐसा करने वाले वो पहले शासक थे। उसके बाद दिल्ली सल्तनत जो कि बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस तक होती है, इसमें गुलाम वंश बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे, जिसमें उस समय शासक कुतुबुद्दीन ऐबक। खिलजी वंश जो है, खिलजी वंश बारह सौ नब्बे से लेकर तेरह सौ बीस ईस्वी तक है और उस समय शासक जो हैं जलालुद्दीन खिलजी बारह सौ नब्बे से छियानवे तक रहते हैं। बारह सौ छियानवे में इनकी हत्या हो जाती है उनके भतीजे या दामाद अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, जिनका शासनकाल जो है वो बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक है। उसके बाद में बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति उलूग खां और नुसरत खां होती हैं, उनको गुजरात विजय करने के लिए भेजा जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, जो मेवाड़ से होकर जाते हैं। जब वो मेवाड़ से होकर जाते हैं उस समय मेवाड़ के शासक समर सिंह होते हैं, उनके मंत्री निम्बा होते हैं। जब उन्हें पता चलता है कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना हमारे राज्य से होकर जा रही है तो उनके द्वारा अलाउद्दीन खिलजी की सेना से टैक्स लिया जाता है। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी की सेना गुजरात जाती है और गुजरात के जो कर्ण वघेला हैं उन पर आक्रमण किया जाता है। तो कर्ण वघेला की यहाँ पे हार होती है और यहाँ से सोमनाथ मंदिर को लूट लिया जाता है, मूर्ति की चोरी कर ली जाती है। जब वापस अलाउद्दीन खिलजी की सेना जालोर रास्ते से होकर वापस जाती है उस समय जालोर के शासक कौन होते हैं? कान्हड़ देव होते हैं। कान्हड़ देव अलाउद्दीन खिलजी की सेना पर आक्रमण करते हैं और उनसे मूर्ति छीन लेते हैं।
उसके बाद 1305 ईस्वी में 1305 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी है वो अपने सेनापति एन उल मुल्क मुल्तानी को भेजता है जालोर पर आक्रमण करने के लिए, लेकिन संधि कर ली जाती है कान्हड़ देव और मुल्तानी के बीच में संधि हो जाती है और कान्हड़ देव क्या करता है, वीरम देव को दिल्ली भेजता है। अलाउद्दीन खिलजी अपनी पुत्री फिरोजा के विवाह का प्रस्ताव कान्हड़ देव को भेजता है वीरम देव से विवाह करने के लिए, और कान्हड़ देव उसको अस्वीकार कर देता है। इसलिए फिर आगे ये होता है कि अलाउद्दीन खिलजी जो जालोर दुर्ग पर आक्रमण करता है, तो जालोर दुर्ग पर आक्रमण करने के कारण देखे जाएं तो वो कारण है कि गुजरात विजय के समय जो सेना वापस लौट रही होती है उस पर आक्रमण करना, दूसरा फिरोजा का विवाह प्रस्ताव है वो अस्वीकार कर देना। उसके बाद क्या होता है, तीसरा जो रीजन है कि जालोर और सिवाना दुर्ग उसका सामरिक महत्व है। तो सबसे पहले 1308 ईस्वी में सिवाना दुर्ग पर आक्रमण किया जाता है। सिवाना दुर्ग जो है वो है बाड़मेर में और हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित है और इसके उपनाम जालोर दुर्ग की कुंजी मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली है। मारवाड़ के राजा मालदेव और चंद्रसेन ने यहाँ पर शरण ली थी। यहाँ के शासक जो हैं वो शीतल देव जो कि कान्हड़ देव के पुत्र हैं और भतीजे, सॉरी शीतल देव जो है वो कान्हड़ देव के भतीजे हैं और इनके शीतल देव के पुत्र कौन है, सोम है। तो शीतल देव का सेनापति भावले पवार होता है और अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति उस समय कमालुद्दीन गुर्ग होता है। ये कमालुद्दीन गुर्ग क्या करता है, भावले पवार को लालच देता है। तो भावले पवार जो है वो दुर्ग के गुप्त मार्ग बता देता है और पेयजल में गोरख मिला देता है। इसके बाद में कलाम कमालुद्दीन गुर्ग है वो शीतल देव और सोम पर आक्रमण करता है, जिससे ये दोनों वीरगति को प्राप्त होते हैं और सिवाना दुर्ग को बदल जीत लिया जाता है। तो सिवाना दुर्ग के नाम को बदलकर इसका नाम खैराबाद कर दिया जाता है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। उसके बाद में जालोर पर आक्रमण किया जाता है 1311 ईस्वी में। 1311 ईस्वी में आक्रमण किया जाता है। उस समय कान्हड़ देव के जो सेनापति होते हैं वो होते हैं दहिया बीका। इनको अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लालच दिया जाता है। फिर अलाउद्दीन खिलजी है वो कान्हड़ देव पर आक्रमण करता है, जिससे कान्हड़ देव वीरगति को प्राप्त होते हैं। कान्हड़ देव के पुत्र जो हैं वीरम देव, वो आशापुरा माता के सामने कटार घोंपकर आत्महत्या कर लेते हैं। अलाउद्दीन खिलजी है वो जालोर दुर्ग का नाम बदलकर जलालाबाद रख देता है और ये फर्स्ट ग्रेड एग्जाम 2022 में आया है। RPSC RPSC first grade exam 2022 में ये सवाल पूछा गया है। उसके बाद क्या होता है, इसके बारे में जो स्रोत हैं जिनसे जानकारी मिलती है, तो पद्मनाभ की रचना है कान्हड़ देव प्रबंध। इससे कान्हड़ देव और अलाउद्दीन खिलजी के संघर्ष की जानकारी मिलती है। ये R S M S S B exam में सवाल पूछा गया है। उसके बाद अमीर खुसरो की रचना है खजाइन उल फतू है, फरिश्ता की रचना है तारीख फरिश्ता और पद्मनाभ की रचना है वीरमदेव सोनगरारी वात, वीरमदेव सोनगरारी वात। तो ये था हमारे जालोर के chauhan vansh जो कि इसी वीडियो में कंप्लीट हो चुका है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। इसके लिए आप टेलीग्राम चैनल द नॉलेज को ज्वाइन कर लीजिए। Thank you, have a nice day.